किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, स्ट्रगल के समय आदमी अकेला होता है लेकिन सफलता में पूरी दुनिया साथ होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान। इस वीडियो में मैं 30 क्वेश्चन कवर करूंगा जो कि सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में बेल आइकन को भी आप ज़रूर ऑन रखिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो आइए स्टार्ट करते हैं छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का पहला मैंने क्वेश्चन लिया है, छत्तीसगढ़ की जलवायु है समशीतोष्ण, न्यूनतापी, उष्णकटिबंधीय, महातापीय। इसका राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, उष्णकटिबंधीय। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ की जलवायु क्या है? उष्णकटिबंधीय। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखेंगे। सेकंड क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से छत्तीसगढ़ का खाली स्थान सबसे बड़ा राज्य है। ऑप्शन देख लेते हैं, नौवां, दसवां, तीसरा या फिर छठा। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे, नौवां। क्षेत्रफल की दृष्टि से छत्तीसगढ़ भारत का नौवां सबसे बड़ा राज्य है, तो इसको आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, प्राचीन काल में छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? तो इसका आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों। पहले ऑप्शन देख लेते हैं, चेरमल, करुणाडु, क्लियोटन, दक्षिण कोसल। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाएगा दोस्तों दक्षिण कोसल। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखेंगे। प्राचीन काल में छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार्क करोगे? दक्षिण कौशल को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है, मुगल शासनकाल के दौरान छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? हवेली, रायपुर क्षेत्र, दुर्ग या फिर रतनपुर क्षेत्र। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों रतनपुर क्षेत्र। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखेंगे। मुगल शासनकाल के दौरान छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? तो राइट आंसर इसमें हमारा क्या आ जाएगा? रतनपुर क्षेत्र। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ के किस क्षेत्र में सबसे कम वन क्षेत्र है? दंतेवाड़ा, सरगुजा, जांजगीर चांपा या फिर रायगढ़। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों Janjgir Champa. Option number C को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ के किस क्षेत्र में सबसे कम वन क्षेत्र है? तो राइट आंसर हमारा आ जाएगा Janjgir Champa. Option number C को आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, चौदहवीं शताब्दी में किसने बस्तर में चालुक्य वंश की स्थापना की? हमीरदेव, भट्टाइर देव, अन्नम देव या फिर राजपाल देव। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा अन्नम देव। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में कौन सा विद्रोह वर्ष 1842 से अठारह तक चला है? ऑप्शन देख लीजिए, मारिया विद्रोह, पलाटकोट विद्रोह, रानी विद्रोह, हलबा विद्रोह। इसका राइट आंसर हमारा आ जाता है दोस्तों मारिया विद्रोह। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ में कौन सा विद्रोह वर्ष 1842 से अठारह तक चला है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? मारिया विद्रोह। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, कब मराठों ने आखिरकार छत्तीसगढ़ को अपने साम्राज्य में मिला था? 1748, 1740, 1758, 1764। करेक्ट हमारा आंसर आ जाता है दोस्तों सत्रह सौ अंठावन। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखेंगे। कब मराठों ने आखिरकार छत्तीसगढ़ को अपना साम्राज्य में शामिल लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? सत्रह सौ अंठावन। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ी भाषा की बोलियों में कौन सी भाषा लरिया के नाम से भी जाना जाता है? केंद्रीय छत्तीसगढ़ी, उट्ठी छत्तीसगढ़ी, खलताही छत्तीसगढ़ी, भंडार छत्तीसगढ़ी। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों उट्ठी छत्तीसगढ़ी। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ी भाषा की बोलियों में कौन सी भाषा लरिया के नाम से जानी जाती है? तो ऑप्शन में आप लोग किसे टिक मार करोगे? उट्ठी छत्तीसगढ़ी। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर आ जाएगा। छत्तीसगढ़ी भाषा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? कलंगा, खलताही, भूलिया या फिर कवर्ती। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों खलताही। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ भाषा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर इसमें हमारा आ जाएगा खलताही। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उल्टी छत्तीसगढ़ी बोली आमतौर पर छत्तीसगढ़ के किस भाग में बोली जाती है? पूर्वी छत्तीसगढ़ी, पश्चिमी छत्तीसगढ़ी, उत्तरी छत्तीसगढ़ी, दक्षिणी छत्तीसगढ़ी। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों पूर्वी छत्तीसगढ़ी। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। उल्टी छत्तीसगढ़ी बोली आमतौर पर छत्तीसगढ़ की किस भाग में बोली जाती है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार लगाओगे? पूर्वी छत्तीसगढ़ी। अगला क्वेश्चन, उस विदेशी यात्री की नाम बताओ जो सातवीं शताब्दी में छत्तीसगढ़ आया था। फाहिएन, टॉमिनी, अल मासूदी या फिर हेन त्यांग। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों हेंग त्यांग्स। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ और जैन धर्म के स्मारकों में प्राचीन भंडार खालिस्तान में पाए जाते हैं। मल्हार, सिलपुर, महे महेशपुर और आरंग, और दूसरा है राजिम, सीतापुर, बजरंगा और जोगी भट्टा, और तीसरा है दीपाडीह और दंतेवाड़ा, और चौथा है डोंगरगढ़। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों मल्हार, सिरपुर, मलेशपुर और आरंग। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ मध्य भारत का खाली स्थान है कहलाता है। चावल का कटोरा, चीनी का कटोरा, तीन का टाइपून या फिर कोयला कप्तान। राइट आंसर इसमें हमारा सभी लोग जानते हैं दोस्तों चावल का कटोरा या फिर धान का कटोरा।
छत्तीसगढ़ मध्य भारत का धान का कटोरा या फिर चावल का कटोरा कहलाता है, तो इसको भी आप लोगों को याद रखना है। छत्तीसगढ़ में कौन सा सांस्कृतिक पर्व आयोजित किया जाता है? रोंगाली बिहू, सरका महोत्सव, बस्तर लोकोत्सव या फिर लेपाक्षी उत्सव। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों बस्तर लोकोत्सव। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ में कौन सा सांस्कृतिक पर्व आयोजित किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? बस्तर लोकोत्सव। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ का लोकप्रिय त्यौहार कौन सा है? नौखाना, ओमम, बिहू या फिर हर्न बनिम। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों नौखाना। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ का लोकप्रिय त्यौहार कौन सा है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? नौखाना। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ विधानसभा का पहला सत्र कब आयोजित किया गया? 14 दिसंबर 2000 से 19 दिसंबर 2000 या फिर 12 दिसंबर 2000 से 17 दिसंबर 2000, 18 दिसंबर 2000 से 23 दिसंबर 2000 या फिर 16 दिसंबर 2000 से 21 दिसंबर 2000। करेक्ट हमारा आंसर आ जाता है दोस्तों 14 दिसंबर 2000 से 19 दिसंबर 2000 तक। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ विधानसभा का पहला सत्र कब आयोजित किया गया? तो ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ के कितने जिले अनुसूचित वी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? पाँच, सात, नौ, ग्यारह। करेक्ट हमारा आंसर आ जाता है दोस्तों सात। छत्तीसगढ़ के कितने जिले अनुसूचित वी के क्षेत्र में आता है? तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा दोस्तों सात। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ में कुल कोयला भंडार का कितना प्रतिशत छत्तीसगढ़ में है? सोलह प्रतिशत, छब्बीस प्रतिशत, छत्तीस प्रतिशत या फिर छियालीस प्रतिशत। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों सोलह प्रतिशत। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। भारत में कुल कोयला भंडार कितने प्रतिशत छत्तीसगढ़ में है? तो राइट आंसर हमारा आ जाएगा दोस्तों ए नंबर सोलह प्रतिशत। छत्तीसगढ़ के कौन से आदिवासी समूह नृत्य में केवल पुरुष भाग लेते हैं? सैला, सुआ, कर्मा या फिर गेंड़ी। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों सैला। ऑप्शन नंबर ई को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ के कौन से आदिवासी समूह नृत्य के में केवल भाग लेते हैं पुरुष? तो ऑप्शन में आप लोग किसे टिक मार करोगे? सैला। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। सन 2013-18 के बीच में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन थे? अजीत जोगी, रमन सिंह, भूपेश बघेल, अशोक गहलोत। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों Raman Singh. Option number B को आप लोग याद रखेंगे। सन 2013 से 18 के बीच में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? Raman Singh. Option number B इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
किस नदी को छत्तीसगढ़ की गंगा माना जाता है? नर्मदा, गोदावरी, महानदी, शिवनाथ नदी। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों महानदी। किस नदी को छत्तीसगढ़ की गंगा माना जाता है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? महानदी। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखेंगे। प्राचीन काल में छत्तीसगढ़ किस नाम से जाना जाता था? दक्षिण कौशल, उत्तर कौशल, विंध्याचल या फिर बयालीसगढ़। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों दक्षिण कौशल। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। प्राचीन काल में छत्तीसगढ़ किस नाम से जाना जाता था? तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा दोस्तों दक्षिण कौशल। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग राइट आंसर में टिक मार्क करोगे। छत्तीसगढ़ में अठारह में हुए प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? उदय प्रताप, वीर नारायण सिंह, छत्रपति शिवाजी या फिर तात्या टोपे। करेक्ट इसमें हमारा आंसर आ जाता है दोस्तों Veer Narayan Singh. Option number B को आप लोग याद रखेंगे। छत्तीसगढ़ में अठारह में हुए प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Veer Narayan Singh. Option number B को आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, किस वर्ष में पहली बार छत्तीसगढ़ ब्रिटिश शासन के अधीन हुआ? अठारह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सत्तानवे, सत्रह सौ अंठावन या फिर सत्रह सौ अठारह सौ अट्ठारह। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों अठारह सौ अट्ठारह। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखेंगे। किस वर्ष में पहली बार छत्तीसगढ़ ब्रिटिश शासन के अधीन हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? अठारह सौ अट्ठारह। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। निम्नलिखित में से किस वर्ष में बस्तर में कोई विद्रोह हुआ था? अठारह सौ उनसठ, अठारह सौ नवासी, अठारह सौ पचास या फिर अठारह सौ छियासठ। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों अठारह सौ उनसठ। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद याद रखेंगे। निम्नलिखित में किस वर्ष में बस्तर में कोई विद्रोह हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? अठारह सौ उनसठ। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी छत्तीसगढ़ में नहीं बहती है? ईब, केलो, पेन्ना या फिर बोराई। राइट आंसर इसमें हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सेलेक्ट कर लेंगे, पेन्ना। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, पेन्ना। कौन सी नदी छत्तीसगढ़ में नहीं बहती है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ईब। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग राइट आंसर में टेक मार्क करोगे। 15 अगस्त 2021 तक छत्तीसगढ़ राज्य में कुल कितने जिले हैं? 21, 32, 27 या फिर 29। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? 32। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग टेक मार्क करोगे। 15 अगस्त 2021 तक छत्तीसगढ़ राज्य में कुल कितने जिले हैं? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? 32। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखेंगे। भारत गणराज्य के भीतर छत्तीसगढ़ को खालिस्तान को राज्य का दर्जा दिया गया। 1 नवंबर 2000, 1 अक्टूबर 2000, 1 नवंबर 2001, 1 अक्टूबर 2001। इसका आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, 1 नवंबर 2000। भारत गणराज्य के भीतर छत्तीसगढ़ को 1 नवंबर 2000 को राज्य का दर्जा दिया गया था।
लास्ट क्वेश्चन हमारा देख लीजिए, एक नवंबर 2000 को खालिस्तान छत्तीसगढ़ ही भाषिक जिलों के साथ छत्तीसगढ़ का गठन किया गया। बारह, सोलह, अट्ठारह, बाईस। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका राइट आंसर क्या आएगा। आई होप दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में बेल आइकन को भी आप ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। Thank you for watching my video.